राधे राधे जी पापांकुषा एकादशी की आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है आश्वन शुकलिपक्ष की एकादशी को पापांकुषा एकादशी कहते हैं पाप रूपी हाथी को पुन्य रूपी अंकुष से भेटने के कारण इसे पापांकुषा एकादशी के नाम से जाना जाता है एकादशी को व्रत राज की उपाधी दी गई है सनातन धर्म में एकादशी तिथी का बहुत विशेश महत्व है पापांकुषा एकादशी करने से सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिल जाती है और सो भाग्य की प्राम्ति होती है विज्यादश्मी के बाद भगवान श्री राम जी और उनके भाय भरत जी का मिलाप इसी एकादशी को हुआ था पापांकुषा एकादशी के दिन भगवान विश्णुजी के पद्मिनाब रूप की पूजा की जाती है ब्रह्म वैवर्थ पुरान में इस एकादशी का महात्मे बताया गया है पाप से मुक्ति के लिए इस एकादशी को सर्वश्रेष्ठ माना गया है आये श्रवन करें पापांकुषा एकादशी की महात्मे कथा कहिए जै भगवान विश्णुजी की लिखिए जै भगवान विश्णुजी की भगतों हमेशा की तरह ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिखकर कमेंट अवर्ष्य करें और यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर दें धर्म राज युदिश्टिर कहने लगे हे भगवन आश्विन शुकल एकादशी का क्या नाम है अब आप कृपा करके इसकी विधी तथा फल कहिए भगवान शुरी कृष्ण जी कहने लगे कि हे युदिश्टिर पापो का नाश करने वाली इस एकादशी का नाम पापांकुशा एकादशी है हे राजन इस दिन मनुष्य को विधी पूर्वक भगवान पद भिनाप की पूजा करनी चाहिए यह एकादशी मनुष्य को मनवांचत फल देकर स्वर्प को प्राप्त कराने वाली है मनुष्य को बहुत दिनों तक कठोर तपस्या से जो फल मिलता है वा फल भगवान गरुडवज को नमस्कार करने से प्राप्त हो जाता है जो मनुष्य अज्यानवश अनेक पाप करते हैं परंतु हरी को नमस्कार करते हैं वे नरक में नहीं जाते भगवान विश्णुजी के नाम के कीर्टन मात्र से संसार के सभी तीर्थों के पुन्य का फल मिल जाता है जो मनुष्य शारंग धनुषधारी भगवान श्री विश्णुजी की शरण में जाते हैं उन्हें कभी भी यम यातना भोगनी नहीं पड़ती जो मनुश वैशनव होकर भगवान शिव की और शैव होकर भगवान विश्णुजी की निंदा करते हैं वे अवर्ष नरकवासी होते हैं सहस्त्रों वाँचपय और अश्वमेत्यग्यों से जो फल प्राप्त होता है वो एकादशी के वरत के सोलवे भाग के बराबर भी नहीं होता है संसार में एकादशी के बराबर कोई पुन्य नहीं इसके बराबर पवित्र तीनों लोकों में कुछ भी नहीं इस एकादशी के बराबर कोई व्रत नहीं जब तक मनुष्य पद्मनाप की एकादशी का व्रत नहीं करते हैं तब तक उनकी देह में पाप वास कर सकता है हे राजेंद्र यह एक आदशी स्वर्ग, मोक्ष, आरोग्यता, सुन्दर, स्त्री तथा अन और धन की देने वाली है एक आदशी के वरत के बराबर गंगा, गया, काशी, कुरक्षेत्र और पुषकर भी पुन्यवान नहीं है हरिवासर तथा एक आदशी का वरत करने और जागरन करने से ही सहज में मनुष्य, विश्नुपत को प्राप्थ होता है हे युधिष्टर इस वरत के करने वाले, दस पीडी मात्र पक्ष, दस पीडी पित्र पक्ष, दस पीडी स्त्री पक्ष तथा, दस पीडी मित्र पक्ष का उध्धार कर देते हैं वे दिव्य देह धारन कर चतुर्भुज रूप हो पितांबर पहने और हाथ में माला लेकर गर्षड पर आसीन होकर विश्नुलों को जाते हैं। हेन रिपोत्तम, बाल्यावस्था, युवावस्था और व्रिधावस्था में इस व्रत को करने से पापी मनुष्य भी दुर्गती को प्राप्त ना होकर सद्गती को प्राप्त होता है। आश्विन मास की शुकल पक्ष की इस पापांकुशा एकादशी का आफरत जो मनुष्य करते हैं वे अंत समय में हरी लोग को प्राप्त होते हैं तथा समस्त पापों से मुक्त हो जाते हैं। सोना, तिल, भूमी, गव, अन, जल, छत्री तथा जूती दान करने से मनुष्य यम्राज को नहीं देखता। जो मनुष्य किसी प्रकार के पुन्य कर्म किये बिना जीवन के दिन व्यतीत करता है वो लोहार की भटी की तरह सांस लेता हुआ निर्जीव के समान ही है। निर्धन मनुष्य को भी अपनी शक्ती के अनुसार दान करना चाहिए तथा धनवालों को सरोवर, बाग, मकान, आदी बना कर दान करना चाहिए। निर्धन मनुष्य को यम का द्वार नहीं देखना पड़ता तथा संसार में दीर कायू होकर दनाध्य, कुलीन और रोग रहित रहते हैं। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण जी ने राजा युधिश्टर जी को पापांकुषा एकादशी की महात्तम कथा सुनाए। भक्तों हम सब चाहते हैं कि हमारे सभी पाप नश्ठ हो जाए और हम सद्गती को प्राप्थ हो। नित्य, मनुष्य से कोई न कोई गलती होती रहती है और वह इस कारण पाप का भागी बन जाता है। यदि कोई मनुष्य गलती से कोई पाप कर लेता है तो अवश्य ही इस व्रत को करना चाहिए। इससे सभी पापों का नश्ठ हो जाता है और सद्गुनों का समावेश होता है। नारत पुरान के अनुसार पापांकुशा एकादशी के दिन व्यक्ति को ब्रह्म मुहुरत मीस्नानादी के बाद भगवान विश्नुजी को याद करते हुए व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इसके बाद घट स्थापना करे। एकादशी के दिन चावल का प्रयोग नहीं किया जाता है। इसलिए गेहु की डेरी पर भगवान विश्नुजी का कलश स्थापित करें। कलश में गंगाजल भरें और उस पर पान के पत्ते और श्रीफल यानि के नारियल रखें। कलश में रोली से ओम और स्वस्तिक बनाएं। इसके पस्चात भगवान विश्नुजी की मूर्ती या चित्र को स्थापित कर गंगाजल की छींटे करना चाहिए। भगवान जी के स्नान अनंतर उन्हें पीले वस्त्र अरपन करें। हल्दी और चंदन का टीका लगाएं। फिर भगवान विश्नुजी के समक्ष देसी घी का दीपक प्रजवलित करना चाहिए और भोग लगाना चाहिए। भोग में तुलसी दल अवश्य डाले। तुलसी दल के बिना भगवान विश्नुजी भोग स्विकार ही नहीं करते। इसके बाद कथा सुनकर आरती करनी चाहिए। रात्री में जागरन रहकर भगवान विष्णुजी के सहस्त्र नाम या भगवान विष्णुजी के भजन कीर्तन गाते हुए रात्री जागरन करना चाहिए। वरत के अगले दिन द्वादशी तिथी में सूरियोदे के बाद ही ब्राह्मनों व जरूरत मंदों को भोजन वदान दक्षिना देकर ही स्वयम भोजन ग्रहन करना चाहिए एकादशी के वरत में अन ग्रहन नहीं किया जाता है व्रती फलाहार कर सकता है या दूध या दूध से बने पधार्तों का सेवन भी कर सकता है दवाया अवश्य ले सकते हैं तामसिक पधार्त जैसे की टी कॉफी, सौफ्ट ड्रिंक, प्यास लहसुन का सेवन वर्चित है आईए भक्तों अब श्रवन करें पापांकुशा एकादशी व्रत की कथा ओम श्री विश्नवेच विधमहे वासुदेवा यधीमही तन्नो विश्नु प्रचोदयात प्राचीन समय में विंध्य परवत पर क्रोधन नामक एक बहेलिया रहता था वह बड़ा ही करूर था उसका सारा जीवन हिंसा लूटपाट मध्यपान और गलत संगती पापकर्मों में ही बीद गया जब उसका अंतम समय आया तब यमराची के दूत बहेलिये को लेने आये और यमदूत ने बहेलिये से कहा कि कल तुम्हारे जीवन का अंतम दिन है हम तुम्हें कल लेने आयेंगे यह बात सुनकर बहेलिया बहुत भैभीत हो गया नरक में असहनी या नरक यातना भोगने का सोच भी उसमें कमपन पैदा कर रहे थे आजीवन उसने केवल पाप कर्म ही किये थे अब प्रायस्चित का समय भी कहां बचा था वह महर्शी अंगिरा के आश्रम में पहुंचा और महर्शी अंगिरा के चर्णों पर गिरकर प्रार्थना करने लगा हे रिशिवर मैंने जीवन भर पाप कर्म ही किये हैं कृपा कर मुझे कोई ऐसा उपाई बताएं जिससे मेरे सारे पाप मिट जाए और मोक्ष की प्राप्ती हो जाए उसके निवेदन पर महर्शी अंगिरा जी ने उसे आश्विन शुकलपक्ष की पापांकुशा एकादशी का विधी पूरवक वरत करने को कहा महर्शी अंगिरा के कहे अनुसार ही उस बहेलिये ने यह वरत किया और किये गए सारे पापों से छुटकारा पालिया और इस वरत पूजन के बल से वह भगवान की क्रिपा से वह विष्णु लोग को गया जब यमराज के यमदूद ने इस चमतकार को देखा तो वे बहेलिया को बिना लिये ही यम लोग वापस लौट कहे इती शुरी पापांकुशा एकादशी वरत कथा संपूर्ण भक्तो इस प्रकार कथा श्रवन करने के बाद आरती से भगवान विष्णुजी का पूजन संपन करें सर्व लोग प्रिय आरती ओम जै जगदी शहरे पंडित श्रधा राम फेलावरी द्वारा सन 1870 में लिखी गई थी यह आरती मूलत भगवान विष्णुजी को समर्पित है किन्तु इस आरती को किसी भी पूजा उत्सर्व पर सुनाया या गाया जाता है भक्तो का मानना है कि इस आरती का मनन करने से सभी देवी देवताओं की आरती का पुन्य मिल जाता है भक्तो यहां हमारी आज की यह प्रस्तिती समाप्त होती है आशा है आपको यह वीडियो अच्छी लगी ओम नमो भगवते वासुदेवाय जैश्री हरी विश्णुजी की लिखकर अवश्य कमेंट करें और साथ ही इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें अपने बंधु मित्रों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस प्रकार के और वीडियोस पाने के जिए कृप्या हमारे यूट्यूब चानल पवित्रवचन को सब्सक्राइब कर हमसे बनी रहीगा मुझे अनुमती दीजे अब फिर मिलेंगे अगली वीडियो में जै श्रीमन नारायन